नमस्कार मित्रों, साहिति सरीता के आज के संक में आप सब का हर्दिक स्वागत है, आज हम चर्चा करेंगे राजभाशा के प्रयोग की संभावनाएं इस विशय पर, विशय पर, चर्चा करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में उपस्तित है, श्री धिरियंद्र कुमार ज्या, ज्या सब आपका स्वागत नमस्कार, श्री धिरियंद्र कुमार ज्या, रेलवे से उप महाप्रबंधक राजभाशा के रूप में सेवा निवरित हुए, वर्तम जब हम हिंदी की बात करें, तो संपर्क भाशा हिंदी, जन भाशा हिंदी, राश्र भाशा हिंदी, अलग अलग तरह के नामों के साथ, अलग अलग रूपों के साथ, हिंदी जो है, एक विस्तृत तौर पर, एक विस्तृत शितिच पर हमारे सामने आती है, इन रूपों को लेकर सहमती हो सकती है असहमती हो सकती है लेकिन एक रूप जो है हिंदी का वो सामिधानिक तौर पर मान्य है जो अधिकरित है वो है राजभाशा हिंदी का आप इस विशे के विशेशग्य है राजभाशा के रूप में हिंदी को जब लागू किया गया तो उसके साथ 15 हैंगे जहां साब हमारे दर्शकों के लिए कि राजभाशा आयोग जो बना राजभाशा नियम राजभाशा अधिनियम इस पर थोड़ा प्रकाश अब डाले राजभाशा किसे पहले वो जन भाशा रही है संपर्ग भाशा रही है और राजभाशा बनाये कि पिछे वही वो उसकी प्रिष्टभू में रही है वो जन भाशा होने के नाते ही देश की सबसे आदा बोली समझेयानी भाशा को राजभाशा का दर्जा दिया गया और ये अभी भी हम लोग ये इस भ्रह्म में है कि राजभाशा जो है अलग प्रकार की भाशा ऐसा नहीं ह वो हमारे कामकाज जन जीवन की भाशा है तरकारी कामकाज जो है जनता के लिए ही है और जनता की भाशा में होते हैं और ये जो एक और भ्रह्म एक लोगों के मन में है कि राजभाशा नीती जो है उसमें राजभाशा के प्रियोग के बारे में कुछ ऐसी कटनाई हैं ऐसे क के दौरान उधारन देकर बताऊंगा आपको कि किस प्रकार से ये राजभार्षा का प्रयोग जनोन मुखी हो इसके लिए जो प्रयास किये जा रहे हैं उन प्रयासों को रिखांकित किये जाने के आवश्च्टा वर्षा वार्षा, करें को राजभार्षा नियम अधिनियम में जनता के साथ राजभार्षा के प्रयोग को बढ़ावा देने के लिए कहीं बाधक करने के लिए मेरा ऐसा रहा है जैसे मान लिए कहीं भी जो प्रयोग है रेल है जो ऐसे कार्याल है जिनका सीधा संबंद जनता से उन विभागों में जतना काम हो रहा है वह अगर उसमें मैं यह मेरा अनुभव है कि जनता को भी जागरूख होना चाहिए उनको नियमों की जानकारी हम जो नियमों की जानकारी देते हैं वो केंद्री सरकार कारलों में तो बहुत देते हैं लेकिन जनता के बीच सही तरीके से सही परिप्रिक्ष में जो सरकारी जो प्रावधान हैं उनकी जानकारी दियाने की ज़रुवत है मैं आपको एक मिनट यहां पर क्योल रोकना चाहूँगा, आपने एक बहुत अच्छी बात कही, कि जो जनता की भाष्या है, वही भाष्या है जो है राज भाष्या होगी, क्योंकि राश्टर भाष्या की तो सर्वविदित परी भाष्या है, कि किसी भी भुभाग पर मुल्यों को अंतरनहित करने के शम्दा होगा, जैसे आपने कहा कि जनता की भाष्या राज भाष्या भी होती है, ऐसे में राज भाष्या को जनोन मुखी करने के प्रयास थोड़ा विरुधा भास नहीं लगता, क्योंकि जनता की भाष्या राज भाष्या है, उसके बाद फ आप्धाता है तो यहां विशलाशा मंत्राने से, विद्ष मंत्राने से, पासपोर्ट से तो वहां वह भाशा तो सीखता ही है आप यह मान लिए एक रेल क्या है आरख्षन तो समझेगा ही क्या हो राज भाशा नियम अधिनियम और धारा तीन तीन चुंकि जो आम जनता है जिसका सीधे मतलब इसके प्रियोग से या वह प्रियोग भले ही हो रहे होगी लेकिन वो सीधे तोर पर इनसे बहुत परिचित नहीं होते उस पर थोड़ा यदिया प्रकाश डाले मेरी सोच अलग है मैं यह मानता हूँ कि जो सरकारी तंत्र में जिस राजभाशा के प्रयोग की बात हम कर रहे हैं उसमें हम जनता की भागीदारी सुनिशित नहीं करते हैं जनता उसमें हमारे साथ नहीं आती क्यों नहीं आती मेरे लिए बड़ा एक्षप्रश्न है जब आप रेल कर रहे हैं डाग घर कर रहे हैं आयकर कर रहे हैं तो उसमें जनता की भागीदारी कहां है क्योंकि उसका अंतिम उपियोग करता है जो है वो तो जनता ही है आप जो है कहीं ने कहीं कुछ करते हैं और उनको छोड़ देते हैं उनकी भागीदारी कहां है ये बहुत बढ़ा प्रशन है कि जनता की भागीदारी भी होनी चाहिए उनको हमें विश्वात दिलाना चाहिए क हमें हम आपके हुआ को लेंगे और जो सुझाओ लेने और देने का यह है यह अपर कार से माने माना ओफ चाडिकता मातर है उसमें वह चीश वह जीवन्तता नहीं है ऐसा नहीं लगता कि आप मेरी विचार आप मेरी जन भागी-दारी चाहते हैं ऐसा हमें असाऊ नहीं रहा है यह अच्छी लिखने वालों की संख्या घट रही बड़ी तेजी से मैं अपने अनुवाद बता रहा हूं जो चीजें आती है अनुवाद के लिए उसका अस्तर जो है बहुत ही समानी होता है ऐसी भूले होते हैं जो आप कल्गना ही कर सकते दर्ती से जुड़ा हुआ विशय नहीं है हिंदी में अगर ऐसी भूल करें तो आप मुर कहेंगे मैं कह रहा हूं अग्यानी कहेंगा पड़ कहेंगे आप लेकिन वह चीज़ें अंग्रेजी में जो है वह हलचल पैदा नहीं करती हैं उनको सहज रूप में उसको उपेक्षा उसको नए हिंदाज कर देते हैं तो ये और जब की तो मेरा ये है कि जो सामाने लोग हैं उनको में बताता हूं कि राजभाष नयम जो हैं संकी राजभाशन हिन्दिती में आपको पुरा अधिकार है हंदी का प्रियोग करने का है अब मान लीजिए एक कारेले में सौ तो पचास आदमी ने अगर हिंदी में काम करना शुरू कर दिया आवेदन देना शुरू किया अपने भविश्चित रूप से प्रशासन पर दवाव पड़ेगा और प्रशासन जो है वह उसका उत्तर अंगरेजी में ने दे सकता हाँ यह महत पूर्ण है कि वह उसका उत्तर जिस ने चुंकि हिंदी में आवेदन किया गया तो उत्तर वह नियम है पांच है और एक तरह और बता दूं कि पर इसका कहीं इस तरह का प्रचार प्रशार सरकारी कारेयलों में कि आप हिंदी में आवेदन करें तो आपको हिंदी म पर केवल लिखवा देने से कि हिंदी पत्रों का उत्तर ये नहीं करेगा उसको आपको उसके अंदर वो विश्वास पैदा करना पड़ेगा कि भीया वो डरता है कि हिंदी में दूँगा तो मुझे जवाब नहीं जल्दी मिलेगा समय लगेगा उसमें और हो सकता है कि लोग नाराज हो जाएंकि रेज ने कुछ भी धे दे देते हैं उसमें भूले नहीं देखिजाथे अक्षम में हो तो मेरा यह कहना अ है रहा हूँ क्योंकि गिंदे काभ्ला जो लोग राजभाषण नीति के आलूशना करते हैं वु वास्तों में अपनी सपाते या अपनी मांसिक्ता अपनी मानसिक्ता कुछी पाने का प्यास करते हैं, हिंदी का ब्रयोद कहीं नहीं है, वशर्ते की सही तरीके से, देखिए, एक आदमी हिंदी जानता है, लेकिन उस तरह सरकारी हिंदी नहीं जानता है, सबसे उसको विश्वात दिलाना है, कि भाई, जो आप हिंदी जानते हो तो वही सरकारी हिंदी है आप अलद नहीं है जो आपके भाश्य है वही सरकार के भाश्य है क्योंकि लोगतंत्र भी मूल रूप से तो लोगतंत्र में जो आम आदमी है वो उसकी एकाई है उसकी मदद मैं कैसे करूँगा जैसे माले सरकार में सरकारी में आप कहा रहे हैं कि लिए छुटी है उसको बता दिया मैंने उसके काम की जो चीज़े शब्दावली दे दी उसको एक उरुक्ता सरकारी जरूरी है तो आप कुछ लिखोगे कुछ लिखोगे तो ऐसा करो इसमें यह होता है उसकी जरूरत की जो शब्दावली है हमने उसको दे दी परिभाष्या के जो मुक्ष शब्द है और उन शब्दों के संथे बहुत अधिक नहीं होगी एक दिन में वो समझ गया वो उसके बाद का उसकी गाड़ी चल निकली कई बाधा नहीं है तो अभी देखिए मेरा क्या था कि हमने देखा कि ये उन लोगों को मैंने चिन्हित किय आफ जो अंगरेजी नहीं जानते है लेकिन das जानते हैं ओं लोगों को मैने पोड़िशाहीत किया कि ब्याप का म काम करो ही नागरिक नागरी को हक है को व्यथा निवेदन के लिए आवेदन करें तो इससे बड़ा आधिकार क्या चाहिए आपको अब प्रियोग के अस्तर पर हमें आगरुकता लानी है कि अभी उनका हमें भरोसा जीतना है उनको हमें बताना है कि आप लिखो अभी हो नहीं रहा है अभी हो भी रहा है तो उस्तर नहीं हो रहा है आधे दुए मन से कोई काम नहीं होना चीए जब पचास लोगों ने हिंदी में आवेदना शुरू किया तो क्या प्रशासन उनको अंग्रेजी में उत्तर देगा देने का साहथ जुटाएगा और प्रशासन के निती है हिंदी का प्रयोक पढ़ाना तो कुछ लोग जो हां बैठे हुए हैं जिनको अस्विधा होती है चुकि उसके बाद उनका वर्शत स्माप्त होता है सरकारी कार्यालों में राजभाशा के प्रोग की संभावनाएं जो हैं वो उन लोगों के वर्शत को चुनोवती देती हैं यह बहुत बड़ा प्रश्ण इसमें अगर हम दो पक्ष देखें एक पक्षम देखें वहवारी कठनाईयों का आपके आपका जो इतना प्रदीर गनुभव रहा है वहवारी कठनाईयां किस तरह की हैं कुछ शब्द जो है उनको आप जो है कस्टमाइज काम कीजे उनके उपयोग की चीज़ है सबसे केंद्रित आप बहुत विश्रितमत बताईये उनको जितना उनके काम के उतना बताईये उनको पहले उनको जितनी की जरुवत है कस्टमाइज कस्टमाइज हम बोलते हैं उनक लिए इतना उपयोग उतना कीजिए दूसरी चीज है कुछ जो है आपको नियमों की भाषा भाषा का जो इबारा की संदशना है एक विशेश प्रकार की जो बहुत जटल होती है जो जटल होती उस संदशना को थोड़ा सरल करने की दरुवत है और इसमें जो राजभाषा से आयोग वगरा जो है नवाद वगरा वो चीज़ें अभी भी एक प्रकार से जो अब जिसे उधान में दे रहा हूं आपको नियू सेंस शब्द अंगरी जी का उसके लिए अगर आपने कलेश दायक किया कंटक किया तो कौन समझ जाएगा सोचने की जरुएत है ऐसा निक नह होना चाहिए विमर्श ऐसा नहीं होता यह भी विमर्श कर लिमर्श महत्रकूंट मैं जैसे यहां पर आप से इसी विश्य को थोड़ा सा आके बढ़ाते हुए जैसे अपने कहा कि जिस तरह के शब्दों का प्रेयों किया जाता है तो ऐसा नहीं लगता आपको कि अनुआद जेसे मैंने आप उड़ा अब ऐ्ußिट सब्द है एक्षब बहुत से शब्धाइस चीज है अब वहाँ पर आप nic isポ raz इसको हमें दौनों चीजे बतानी है कि जो हम यहां पर बहरिगमन यहां पर निकास है तो यह Rob कोई स्टीम होती है उसमे स्टीम सो बाहर जाता है यूनिट वाला भार जाता है दितो पौने Karma लेट बाहर करने बाहरण Central निकास तो आप उनको उसके बारे में बताइए कि इसका प्रीयोग किया अभी क्या हो रहा है संस्थी राजभाशा सम्मिति किसी पारशनें बहुत ही व्यावारिक है उनको केवल लागू करने की बात है लागू करने के स्थर पर वो दिखाई नहीं पड़ रहा है मुझे उनको योजना जो है बहुत अच्छी है नियम बड़े अच्छे लेकिन लागू करने के लिए जि पिछले दिनों एक हमारे अधिकारी हैं तो उनके उनों मुझे से कहा कि एक सुरक्षा रक्षक है उन्हें आवेदन दिया महिला तो उनने मुझे से पुछा कि उसकी भाषचा देखकर मैं चकित रहा गया संग्यान वगर्द कि आपने लिखवाया है कि मैंने कर नहीं मैं ल मुझे जो आपकी बातों से एक और जो मेरी सोच में आ रहा है कि आप यह कह रहे हैं कि वहवारी कठनाईयां उतनी नहीं है नहीं है जितना जितना जो अवरोध है वह मानसिक है आप 1987 में मैं सीमा शुल्क सदन कलकता में था पहली जो में निखती हुई वहां पर सस्पेंस और निकलता था निलंबन आदेश बड़ा तकनिकी होता था जै मैंने कहा कि आदेश हिंदी में निकालेंगे चुकि धारा तीन-तिन केंतर गाता है तो कस्टम के अधिकारी जो थे उन्होंने कहा भी बहुत तकनिकी है हम तो कोर्ट में हार जाएंगे हमने का अंगरेजी में नहीं हारते आप क्या मैं अनवार करता हूं प्राधिकृत करता हूं आप मेरे खिराफ कारवाई किए और वो निकला हुए हंदी में चलने लगा तो 1987 में जब वह अथा आज क्यों कि अधिने वाले लोगों के लिए मैं जो है उनके लिए में संद्रक्षन देता हैं तक आप प्रयोग करो क्यों नहीं होगा आप को जब नियम है संभीधान की में लिखा हुआ दिखें है राजभारशा श्रीया पांच मी लिखा हुआ है धारा तीन तीन में धारा तीन तीन का मतलब यह था कि जब यह 1963 में बना संजी राज भाषा अधिनियम बना और 67 में संसोदन हुआ तो उसमें 14 दसावेज बिलिलिष्ट किये गए कि यह 14 सामा नादेश उसमें परिपत्र भी है अधिसूचना भी है लाइसेंस भी है पर्मिट भी है निविदा भी है सारी चीज़ें तो इनको बाई लिंग्वा दिवाशी रूप में साथ साथ जारी किया इसका उदेश यह था कि जब इसने बड़े पैमाने पर यह चीज़ तो हिंदी का अलग-अलग-अलग हमने कोटी करन क्यों कर दिया राजभाशा और दोनों मैं उसको बहुत वड़ांतर नहीं मानता चुकि मैं एक जनता के रूप में सरकारी कार्यालियों का जनता के साथ अभिन संबंद है यह संबंद ऐसा नहीं कि बहुत आपचारिक संबं करना चाहिए मैं ऐसा मानता हूँ बहुत मैं आपसे सहमत हूँ क्योंकि भाशा जो है जैसा पहले भी मैंने अपनी चर्चा में कहा कि बहता नीर है विदि हम उसको अलग-अलग भागों में बांट देंगे तो निश्चित तोर पर भाशा भाशा नीर है जाएगे अभी जो प्रोग्राम बन रहे हैं अंग्रेजी में प्रोग्राम बने बढ़ची बात है एक हमारे हां एक प्रोग्राम बना कि जो प्रत्वंदित छेत्र है जो भीतर आएंगे उनको जो है वो पास मिलेगा प्रवेश गेट पास तो उसमें अंग्रेजी में बने मैंने कहा कि इस आप अपनी बात कैसे समझाते हैं उनकों एहसास कराते हैं और मैं बता दूँ वो जब आप बताएंगे कि इतने इन लोगों को सुभधा हो रही है यह नियम का उलंगन हो यह कोई अधिकारी यह नहीं कहता कि नहीं आप मत कीजिए केवल आपको थोड़ा सा कहना है उसको लेक कठी नवाद हमें न मिले इतनी हम यहां पर समझाता करने यह समझातावादी मनुविट्टी जो है घंडी के लिए घाते हैं घातक सिद्ध हुई आपने अभी प्रोग्रामिंग की बात की आंग्रेजी में प्रोग्रामिंग हुई इसके बाद मैंने कहा कि साब ये प्रोग लिए उसके बाद उसकी जनके तो आप आश्यर हो कि गेट पास बाइलिंगुल लिखे लेगा हिंदी अगरेजी आप से कहना चाहरा था जब यह कहा गया कि वो जो प्रोग्रामिंग है वो अंगरेजी में हुई जहां तक प्रशन संगनक का है जहां तक प्रशन कंप्यूटर क है प्रोग्रामिंग तो जो है वो शूनी से लेकर नौ तक के अंकों में होती है वहां तो आप जो भाषा फीड करेंगे संगनक को भाषा से कुछ लेना देना नहीं है यह तो ऐसा कि जो कुछ फीड किया जा रहा है जो अगर अंग्रेजी का इस्तेमाल करना तो जो प्रोग्राम कोई भी कंप्यूटर अप्लिकेशन बाइलिंगवल होगा दूहार शुरूप में हो जे ताकि उसे बदान हो तो इसमें और जनता को इसकी आवश्यक्ता होगी जब आप मानते हैं कि अभी इंग्रेजी जानने वाए लोग कम हैं हिंदी और भारती भाषा जान है सवाल है कि आपका उसके प्रती अप्रोच कैसा है आप उसके साथ कैसे आप उसके साथ तारात में स्थापित करते हैं भावनातमत लगाओ करते हैं यह भी मानसिक्ता का प्रश्न है तो मानसिक्ता के नाम पर आप सारी चीज़ों को जो है वो ऐसे नहीं कर सकते कि मानसिक् अच्छी नहीं आती, तो आप अगर उसको बताते हैं, उसको समझाते हैं, उसके अंदर रूची पैदा करते हैं, व्याभारिक रूप से, दिखावटी नहीं, तो कोई कारण नहीं हो करता, और छोटी-छोटी चीज़ें, अब देखिए, जैसे मैंने एक पत्र दिया, मुझे अब आजकल तो सब कुछ मालूम है, आपको सब कुछ हो रहा है, यह वाला एलक्रोनिक, तो आपने उसको उसने एक हिंदी पत्र दिया, आपने पावती अंग्रेजी में दी, अब यह छोटी सी बात है, लेकिन हिंदी में पत्र देने वाले की, वो आपने चोट तो अगर वो पावती भी हिंदी में आप देते हैं, तो उसका मनोबल बढ़ेगा, वो उसका विश्वास बढ़ेगा, और लोगत अंतर शास्तन और प्रजा के बीच का जो एक संबंद है, वो जो जो है, वो दोनों जो है, एक हिस तरपर होना चाहिए, इस कारण से मुझे होगी, मुझे मानसिक कष्ट होगा, मेरी छटी भी हो सकती है, यह अगर संबेदना आप रखेंगे, तो भाषा का कभी विरोध नहीं करेंगे आप, चुकि मुझे इस संदर में याद आता है, कि एक बार जो है, एक हिंदी भाषी प्रदेश में इस तरह का जो है, नियम ला मारी क्या है, यदि वो हिंदी में लिखी जाए, मानली जी कि गले में सूजन है, तो बहुत बार ऐसे होता है कि सम्मंधित अंग्रेजी शब्द से वो अंजान है, तो यहां अगर उसको गले में सूजन लिखी जाती है, तो बहुत रहत महसूस करता है, तो यह यह जो है, मै मैं बिल्कुल उस बिंदो पर आ रहा था कि हमारा विशे था राज भाष्या के प्रियोग की संभावनाएं, अब यह हमारा दुर्भाग है, कि सतर वर्ष बाद भी हम संभावनाओं पर चर्चा कर रहे हैं, लेकिन अगर हम देखें तो पीछे की यात्रा में यह नहीं मैं आप राज भाष्या के प्रियोग की जो संभावनाएं हैं, उनको आप किस तरह से देखते हैं, कितनी सकारात्मक्ता हैं और वास्तोविक संभावनाएं कितनी हैं, आशंकाएं कितनी हैं, मैं बहुत संक्षेपना उत्तर चाहूंगा. निर्विवाद रूप से मैं कहना चाहूंगा, कि राजभाषा के रूप में हिंदी का बविश्य बहुत उज्वाल हैं, और ये हिंदी के प्रियोग का दवाव पड़ेगा तंत्र पर भी, पड़ेगा पड़ेगा, चूकि ये चीजें जो हैं, जिस तरह से अब कार्यालिय में करें न करें, लेकिन ऐसा वातावन बन रहा है, जिस वातावन के ताथ हिंदी का प्रियोग जो है, वो एक प्रियोजन मूलक बादेता रहेगी, ये मैं ये देख रहा हूँ, और केवल थोड़ा सा, अब मेरा ये भी कहना है, कि जो पॉलित, उसको भी लेकर चलें, उनक अब आपकी सारे बातने हैं, मुझे लगता है कि हमारे जो दर्शक है, उनके आज ग्यान में भी वृद्धी होई होगी, और राजभाशा को लेकर, जो कई तरह के मन में संश्या हैं, या उसको लेकर जो एक पूरी जानकारी का भाव था, वो हमारे दर्शक को तक पहुंच होगा, आप स्टूडियो में आएं, आपने समय दिया और हमारे दर्शक के सलाभानमीत हुए, इसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद, नमस्कार.